नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सबी लोगों का स्वागत है और आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं अभी अभी जश्ट आई हुई अभी एसाई और एसाई की भरती परिच्छा के संदर में ये पुलिस विभाग के लिए जो है भरती आई हुई है उत्तरप्रदेश पुलिस भरतियों प्रुण लगोड के द्वार इसके बिग्यवति जारी कर दिये गए हैं और ये सामान ने एसाई की तरह से नहीं बलकि गो जा रही है लेकिन फिर भी बेरोजगारी के इस दौर में अगर 1331 लोग भी जो है कम होते हैं तो निश्ची तोर पर ये प्रयास माना जाएगा और बूद बूद करके घड़े भरने के समान होगा तो बिभिन प्रकार की जो इसकी जानकारिया है वो आप लोगों तक पहुं है जिसके लिए अलग अलग प्रकार की योगताय में घारित की गई हैं तो आई हम लोग एक एक करके उसको देखने का प्रयास करते हैं ताकि वह बिस्ष्ट जानकारी आप लोगों को प्राप्त हो सके जिसे आपको परिच्छा के पूर्वे जानकारी होना चाहिए और परि के लिए गोपनिय विभाट के लिए और एसाई लिपिक के लिए और एसाई लेखा संबर्व के लिए तीन प्रकार के पदों को यहां पर विज्ञापिट किया जा रहा है और इसकी टोटल संख्या जो है वो तेरा सो वन्तिस के लिए कि often इसन तो गोपनिय वि भाग और लिपिक भीवाग है जो सहाइड के प्रके यहां करते हैं और डेखा संबर्व है जो बिफिन प्रकार के जो विल का परिछन 003 करते हैं जिसे भुकतान इत्याथि कार्यवाई को परकिया जाता है । इन पदों के संदर्वर में एक बात देखते हैं कि इसमें जो आरग्षषड की गवस्था रहे वो वेटिकल और हर्जेंटल दो प्रकार के जो यए रक्षड बैवस्था होती हैं तो वर्टिकल जो है वो तो उसी तरीके से हैं लेकिन इसमें स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के लिए दो प्रतिसत और इसी तरीके से एक्स और में के लिए पांच प्रतिसत और महिलाओं के लिए बीस प्रतिसत ये जो आरक्षण इसमें दिया जा रहा है ये आरक्षण आपको 36 आरक्षन 36 आरक्षन दिया जा रहा है कहने का ताथ पर यह है कि 20 परिस्ट, 5 परिस्ट और 2 परिस्ट यदि 36 आरक्षन का ताथ पर यह होता है कि यदि ये वर्टिकल आरक्षन यानि कि आपने अपने बर्वों से ये चैनित हो जाते हैं यहाँ पर यह आरक्षड इनको नहीं दिया जाएगा और थात इनका नियूंतम इतना प्रतिसत दो प्रतिसत प्रतिसत और महिलाओं का 20% चैन होना आवस्यक्त है यदि ये अपने अपने बर्गों में क्वालिफाई कर जाते हैं या अनारक्षित बर्ग में क्वालिफाई कर आते हैं तो इनको अलग से आरक्षड नहीं दिया जाएगा लेकिन यहीं सामाने रूप से कमप्वटिसन में वह आररक्ष्ड बर्ग में या इनहाँ पर नहीं आते हैं तो महिलाओं को 20% दिया जाएगा इनकी मेरिट अलग से बनेगी और उसी क्रम में जो है इसकी मेरिट जो है डाउन हो जाएगी नीचे जाएगी और यही देवस्ता जो है एक सार्मी में के संदर्व में हैं और यही जो है भूत पूर्द सरिकों के जो है संदर्व में हैं तो यह आरक्षन के लिए जो है जो है जो और्टिकल एक आरक्षन है जिसमें कि एस्टी एस्टी ओबीसी जेनरल अनारख्षित बर्ग इस तरीके की जो बेवस्थाएं की गई है उसके अलावा यह जो तीन प्रकार के आरक्षण है जिसे विशेस आरक्षण या 36 आरक्षण के नाम से ही जाना जाता है तो यह बेवस्थाएं महिलाओं के लिए हां पर 20-30 कि वेवस्था को बनाया रख गया है तो यह वही जो वेवस्था सारी निक मांदर्ड क्योंकि आप पुलिस संबर्ग में भालती के लिए जा रहे हैं तो यहां को सारी मांदर्ड सबसे इंपोर्टेंट है इसमें चेस्ट और हाइट दो चीजों को भी सिस रूप से देखा तो अगर हम इसमें देखें हैं UR के लिए और OVC के लिए और SC के लिए इन तीनों बर्गों के लिए जो हाइट की वेवस्था है वो 163 cm है और वहीं इनके लिए जो है 156 cm की वेवस्था की गई है और इनके लिए जो है इनके लिए जो चेस्ट की बात की गई है वो सदहत्तर से 82 में है सामानी स्थिति के सदहत्तर और अधिक्तम 82 5 cm की गयट की बात यहां पर कही गई है यानिकि चेस्ट में यह 5 cm रखाए गया है अंतरा और सदहत्तर से 82 की लिए वहीं पर कि अगरा बर्ग की अगर बात किया जाए तो यू आर ओवी सी कि इसी तरीके से एस सी कि इनके लिए जो है कि एक सो पचास है और एस्टी वर्ग के लिए एक सो पैटालिस कि यह यह यहां पर केबल बेट की बात की गई है वजन कि वजन यहां पर 40 केजी मियून तव होना चाहिए यह सर्थे यहां पर लादू हुए तो कुल मिला करके यह महिला और पूर्ष की संदर्व में अगर देखा जाए तो सारी लिए मांदंड में इन बातों को ध्यान में रखना और से भोगा और 165 सेंटी मीटर और 156 सेंटी मीटर क्रमसा इन के लिए और यह इस्टी बर्विए के लिए जो है चाहिं बिषीए प्रकार की कंग जशन मंदंकि योगईताय की नहीं बनाएं हैं और बेसिक ज़ो योगधाय कशता वह उस पर हम लोग आपफे चर्चा करेंगे तो इसमें तीन प्रकार के पत है जो गोपनिये है गोपनिये पत के लिए जो गरुस्था की गई है उनमें असनाता खुना आउसिक है यह निमें जो है पचीस सब्दों की जो है पचीस सब्द प्रति मिनट इस सब्द प्रति मिनट हिंदी और इसी तरीके से आपना सक्षेज की इस सब्द जो प्रतिमिनट आंगरेजी के हिसाब से आपको टाइप भी करना होगा और यहां पर इसके लिए गोपनिये पद के लिए एक विशेस्गार की जो है योगिता की बात कही गए असी सब्द प्रतिमिनेट असी सब्द प्रतिमिनेट जो है आसुलीपी जो है कि व्यवस्था की गई है यह केवल गोपनिये पद के लिए यह व्यवस्था रखी गई है यह आपके अब यह यहां के लिए जो है ओ लेबल भी होना आवस्था है यह तो यहां पर आपने देखा कि असनातक होना चाहिए ओ लेबल का कोर्स होना चाहिए पचीस सब्द प्रतिमिनेट इन्दी और अंग्रेजी में अगर यह देखा जाए तो यह 30 सब्द प्रतिमिनेट और 80 एसाई लिपिक वर्ग के लिए हम बात करें एसाई लिपिक वर्ग के हम लोग बात करें तो यहां पर जो भी असनातक की बात कही गई है असनातक के साथ में पचीस सब्द युम तीस सब्द की जो हिंदी और अग्रेजी में प्रति मिनट की बात कही गई थी वह यहां पर भी लागू होता है लेकिन असे सब्द आसुलितिक नहीं है और ओ लेबल की कॉर्स की यहां पर भी जो है जरूरत होती है तो इसलिए असनात तो यहां पर भी जो है असनाता के लिए जरूरी है असनाता के साथ-साथ यहां पर पंदरह सब्लिक प्रति मिनिट जो है वह हिंदी में जो है टाइब की बात करें और ओ लेबल तीनों में है तो यहां पर भी ओ लेबल की बात कही गई है अर्था तीनों ही पदों के लिए ओ लेबल और असनातक आवस्तेक है बाकी सभी में कुछ नकुछ अंतर है जिसे आप विग्यापत प्रति देख सकते हो यहां पर दिये चीज़े आप लोगों को कि अगला है परिच्छा का स्तुरूब इचार प्रकार कि जुत है टापिक रखे गए हैं और प्रतिक से सव पोज में पूछे जाएंगे यहां पर जो है हिंदी मके सटीन जो है कमप्वीटर के हिंदी और कंप्यूटर से सव प्वैस्ट्टिन इसी तरीके से G-स से सो कोश्चन मायत और रिजिनिंग से सो कोश्चन इसे ही वहां पर संख्यात में क्योगिता और महांसी क्योगिता के रूप में लिखा हुआ है सावान अध्यन और समसामी की लिखा हुआ है और अगला है अभिरुची वो आप अभिरुची का तात पर यह होता है आपके पद के अनुरूप जिस तरीके की चीजें की जरूरत होती है उसमें आपकी परिच्छा भी जाएगी इस प्रकार के नीचर और कल्चर में आपकी समझ किस तरीके की है वहां पर अभिरुची से रेलेटेड़ कुछे जाएंगे आपके आईक्यू से रेलेटेड़ कुछे जाएंगे और तारकिक छहंता से कुछें यहां पर भी जो सव प्रश्न पुछे जाएंगे तोटल आपका 100, 100, 100 और 100 यह तरीके से आपके प्रश्ण पत्र जो होंगे यह लिखित परिच्छा का फार्मेट है यहां और सबसे इंक्वर्टन जो हर बार की परिच्छा में अलग-अलग होता है जो ध्यान देनी की बात है कि वो इंडिविजूल सेक्शन वाई जो है 35 परत विसरत मार्श प्राप्त करना उस्थिक है इन विसरतों को पूरा करने के बाद ही आप मेरिट सूची में आएंगे और आपके पदों की संख्या के अनुरूप आप मेरिट सूची के आधार पर चेम किये जाएंगे यह तक पास होने का इसमें कोई भी आधार नहीं है कि गया कोई है और नीचर यह कई है इहां पर mej momento करने के नहीं आथार करने के बाद ही आप मेरिट सूची में जाएंगे और उसके आधार पर उनपर से नीचे की थी तप आपके मियरिट बनाएं जाए और इन पदों की जो जो संख्या है टोटल मिला करके उसके आधार पर कि वरियता कि आधार पर वो सीटे आपको आवन्टित की जाएंगी तो यह रही बेवस्ता परिच्छा की संदर्व में यहां पर एक और चीज़े हैं चैन का जो आधार है यहां पर दो चीज़े हैं एक जो सारी दी मांदन्ड और आपके अभिलेखों की सम्धिच्छा या पर पर विचार किया जाएगा और यह जो सर्थे 35-40% की अगर आप पास करते हैं तो इन लिखित परिच्छा के आधार पर प्राप्थ हुए अंको की गुरुता सुची या मेरिट सुची में आपको इन पदों के आधार पर आवन्टित की जाएंगे तो कहने का ताथ पर है अगली बात है रणीत यहां पर जो 35% और 40% की जो सर्थ लागू की गई है यह भी आपके रणीत को बनाने का एक महत्वन आधार और कारण बनता है क्योंकि यहां पर आप किसी की एक टाफिक को बहुत अच्छा करके और दूसरे टाफिक को सामान में रूप से तयारी करके निस्चित तोर पर पर परिच्छा से बाहर हो जाएंगे तो ऐसे इस्तिती में आपको यह ध्यान में रखना है कि हमें अपने सेक्षन के सभी अपने जो है इस परिच्छा के जितने भी सेक्षन है टाफिक हैं उस सभी टाफिक्स और सेक्षन को सामाली रूप से ही लेकिन सब की तैयारी करना है और विसेस रूप से जो अभी तक समस्या रही है लोगों उगे गणित को लेकर करके तो आपको गणित की तैयारी अभी से पराना कर देना चाहिए खैर showers ponieważ पीं का सेक्शन देखर के आप लोगों के लिए एक महात्वूर्ण और आसाल बनाने वाला ज़िवार टापिक किया क्योंकि श्यक्षिस्थों आतरो और लोगों की तैयारी हूँ थी होद और लोगों कहां से कुस्चन हलकर पाते हैं तो वही तैयारी कीजिए जिसकर की चोटे सेक्षन जिसके की study material आपको नहीं मिलते हैं इस topic को भी आपको तयार करना है और हर सेक्षन से जादा से जादा प्रशन करना है इसलिए आप दो-दो टापिक को एक साथ में प्रारंग कीजिए पढ़ने के लिए एक कठीं टापिक एक सरल टापिक जिससे आपकी तैयारी जो है बहुत जादा बोरिंग भी ना हो सके बहुत रूखा ना हो सके और इंटरेस्टिंग लिए आप आगे बढ़ते रहे तो यहा बिकलबाद जरूर पढ़िए क्योंकि ऐसा करके आप गलती जल्दबाजी से होने वाले एक-एक सवाल-दो-दो-सवाल की गलती को बजा सकते हैं अगर मानीजिए सो कुष्चिन यहां पर है और जल्दबाजी करने के कारण से दो कुष्चिन आपका गलत हुआ है यानि कि प्रशनों को पढ़ने में और विकलब को पढ़ने में ये दोनों बहुत जरूरी है चारो टापिक के बीच में आपको संतुलन तयारी में करना बहुत जरूरी है और विसेज करके चौथे पेपर का इस्टिवी मटीरियल आपको तयार करके इस पर प्रेक्टिस करना बहुत तो निश्ची तोर पर आज की इस टापिक में हम लोगों ने यसाई और एस एसाई जो की गोपने लेखा और लिपिक संबर्ग में भरती उप्तर प्रदेश कुरीश भरतियों प्रणने गोट के द्वारा आई है उसके बारे में एक सामाने जानकारी आप लोगों को मिल जाती झाल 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 झाल